दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन की लास्ट डेट बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटरमीडिएट कक्षा में नामांकन लेने की तिथि को 3 अगस्त तक बढ़ा दिया है। पहले यह तिथि 18 जुलाई तक निर्धारित थी। परीक्षा समिति ने विद्यार्थियों से अनुरोध किया है कि ओ एफ एस एस वेबसाइट से सामान्य प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करके उसे पढ़े और उसके बाद ऑनलाइन आवेदन करें। बिहार बोर्ड के अलावा आईसीआईसी और सीबीएसई बोर्ड के परीक्षार्थी भी ऑनलाइन नामांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं। सीबीएसई के विद्यार्थी दसवीं का रिजल्ट आने के बाद ही ऑनलाइन आवेदन करेंगे। छात्रों को वेबसाइट www.ofssbihar.in पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अगली बड़ी खबर, तीन साल से एक ही जगह जमे पुलिसकर्मी हटेंगे। पुलिस मुख्यालय ने जारी किया आदेश, सैकड़ों पुलिसकर्मियों का होगा तबादला। जी हां, राज्य भर में तीन साल से अधिक एक ही जगह पर जमे इंस्पेक्टर से लेकर सिपाही तक हटाए जाएंगे। पुलिस मुख्यालय ने ऐसे सभी पुलिसकर्मियों को चिन्हित कर उनके तबादलों का आदेश दिया है। डीजीपी एस के सिंघल के अनुमोदन के बाद डीआईजी के द्वारा जिला और इकाइयां के एसएसपी और एसपी और कमांडेंट को इससे संबंधित पत्र लिखा गया है। पुलिस मुख्यालय ने यह कदम लंबे समय से अधिकारियों और जवानों को एक ही कार्यालय में पद स्थापित होने के मामले सामने आने के बाद उठाया है। ऐसे पुलिसकर्मियों की संख्या ज्यादातर गोपनीय शाखाओं और रक्षित कार्यालय में है। पुलिस मुख्यालय का मानना है कि ना तो यह प्रशासनिक दृष्टिकोण से सही है, न ही नियम के तहत आता है। ऐसे में पुलिसकर्मियों की तैनाती की समय सीमा की समीक्षा करें और जिनका कार्यकाल तीन वर्ष से अधिक है उनका स्थानांतरण दूसरी जगह सुनिश्चित करें। अगली बड़ी खबर, ट्रेनिंग कॉलेजों में बिना संयुक्त प्रवेश परीक्षा के होगा नामांकन। जी हां, बिहार के सभी राजकीय व अराजकीय मान्यता प्राप्त ट्रेनिंग कॉलेजों में मौजूदा सत्र में दो वर्षीय डीएलएड कोर्स में बिना संयुक्त प्रवेश परीक्षा के नामांकन होगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। विभाग ने कहा कि कोरोना महामारी से उत्पन्न स्थिति और अन्य कारण से बिहार विद्यालय समिति द्वारा अब तक संयुक्त प्रवेश परीक्षा नहीं ली जा सकी है। इसमें अब विलंब हो चुका है, इसलिए कोर्स के साथ 2021-23 में भी अंकों के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने मौजूदा शैक्षिक सत्र के लिए बिना संयुक्त प्रवेश के नामांकन लिए जाने का आदेश जारी कर दिया है।
बड़ी खबर 24 जुलाई से शुरू होगी 50 सीएनजी बसें, सीसीटीवी, वाटर कूलर सहित जानिए और क्या मिलेगी सुविधाएँ। जी हाँ, राजधानी पटना में 24 जुलाई से सीएनजी बसें दौड़ने लगेगी। परिवहन विभाग ने इसके लिए 50 बसें खरीद ली है। इससे पहले परिवहन विभाग ने पटना के लोगों को मार्च में 12 इलेक्ट्रिक बसों की सौगात दे चुका है। परिवहन विभाग अब सीएनजी बसें शुरू करने जा रही है। ये बसें CCTV, water cooler, speed governor, GPS device और फायर सेफ्टी तकनीक से लैस होगी। सीएम नीतीश कुमार इन बसों को 24 जुलाई को हरी झंडी दिखाएँगे। परिवहन विभाग की तैयारियों के मुताबिक पटना के सभी डीजल बसों को 2022 तक सीएनजी बसों में बदल दिया जाएगा। राजधानी पटना के अलग अलग रूटों पर चलने वाले सीएनजी बसों का किराया दूरी के हिसाब से तय किया गया है। परिवहन विभाग के अनुसार इन बसों का न्यूनतम किराया पाँच रुपये और अधिकतम किराया पैंतालीस रुपये होगा। जिन रूटों पर बस का संचालन होगा उसमें बांकीपुर बस डिपो से दानापुर रूट, बिहाटा आईआईटी से पटना रूट और बिहाटा दानापुर रूट शामिल है। बस डिपो से दानापुर रूट पर 20 बसें, बिहाटा आईआईटी पटना रूट पर 20 बसें और बिहाटा दानापुर रूट पर 10 बसें चलेगी। बड़ी खबर, यूपी चुनाव पर मुकेश सहनी की नजर। वीआईपी 25 को यूपी बिहार में मनाएँगे फूलन देवी की शहादत दिवस, 18 फुट ऊंची प्रतिमा लगाने की तैयारी। जी हां, विकासशील इंसान पार्टी 25 जुलाई को बिहार और यूपी के सभी प्रमंडलों में फूलन देवी का शहादत दिवस मनाएगी। बिहार के बाद यूपी विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुटी वीआईपी उत्तर प्रदेश के 18 प्रमंडलों में उनकी 18 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित करेगी। इसमें से दो दर्जन मूर्तियों का निर्माण वीआईपी प्रमुख और पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के मंत्री मुकेश सहनी के पटना के छह स्टेट रोड स्थित आवास पर कराया गया है। वीआईपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति का कहना है कि 25 जुलाई को वीरांगना फूलन देवी के शहादत दिवस पर उत्तर प्रदेश के सभी प्रमंडल के चिन्हित जिलों वाराणसी, लखनऊ, बलिया, संत कबीरनगर, बांदा, अयोध्या, सुल्तानपुर, गोरखपुर, महाराजगंज, औरैया, प्रयागराज, उन्नाव, मेरठ, मिर्जापुर, संत रविदास नगर, मुजफ्फरपुर नगर, फिरोजाबाद और जौनपुर में प्रतिमा स्थापित कर माल्यार्पण किया जाएगा। अगले साल यूपी के शेष जिलों में प्रतिमा स्थापित की जाएगी। मूसलाधार बारिश से उत्तर बिहार में बढ़ा नदियों का जलस्तर, बाढ़ का खतरा, कमला, कोसी और बागमती खतरे के निशान से ऊपर। जी हां, दरभंगा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर और मोतिहारी में पिछले 24 घंटों में हुई मूसलाधार बारिश की वजह से उत्तर बिहार के कई जिलों में नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। इससे आसपास के इलाकों में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। कमला, कोसी और बागमती कई इलाकों में खतरे के निशान से ऊपर बहने लगी है। तो वहीं मोतिहारी के सुगौली ब्लॉक के निचले इलाके में फिर धीमी गति से सिकरहना नदी के जलस्तर में वृद्धि होने लगी है। पिछले एक माह से अधिक समय से इस ब्लॉक की बड़ी आबादी बाढ़ का कहर झेल रही है।
अगली बड़ी खबर, पटना समेत बिहार के कई जिलों में आज बादल गरजने के साथ तेज बारिश के आसार, तीन दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में मानसून की सक्रियता की वजह से अब भी बारिश की स्थिति बनी हुई है। अभी मानसून ट्रप गया से होकर गुजर रही है और आसाम की ओर चक्रवर्ती परिसंचरण का क्षेत्र बना हुआ है। एक और चक्रवर्तीय परिसंचरण का क्षेत्र उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश की ओर बना है। इसकी वजह से सुबह में बारिश का सिस्टम अभी भी सक्रिय है। मौसम विभाग की ओर से इन मौसमी सिस्टम के आधार पर अनुमान किया गया है कि अगले 24 घंटे में उत्तर पश्चिम बिहार में एक दो जगह पर भारी बारिश हो सकती है। उत्तर बिहार के जिलों में मेघ गर्जन और आकाशीय बिजली की गतिविधियों में दक्षिण बिहार की अपेक्षा ज़्यादा रहेगी। साथ ही दक्षिण बिहार सहित पूरे सूबे में हल्की से मध्यम बारिश की स्थिति बनी रहेगी। पटना में भी हल्की से मध्यम बारिश का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम विदों के अनुसार बारिश का सिस्टम सक्रिय होने से अभी सुबह में बारिश की स्थिति देखी जाएगी। अगले तीन दिन अधिकतर जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर जारी हुई बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा की नई डेट, एक लाख छत्तीस हजार देंगे एग्जाम। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के कुलपति के आदेश से राज्य नोडल अधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने मंगलवार को एक बार फिर राज्य स्तरीय संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। अब यह परीक्षा 11 अगस्त को 11 से 1 बजे तक होगी। अभ्यर्थी 4 अगस्त से अपना प्रवेश पत्र वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इससे पहले यह परीक्षा 11 जुलाई को होने वाली थी, लेकिन राज्य सरकार से विभिन्न परीक्षाओं के संबंध में जारी निर्देश के आलोक में इसे स्थगित कर दिया गया था। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में एक लाख छत्तीस हजार सात सौ इकहत्तर छात्र शामिल होंगे। खबर, कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देख बिहार में कांवड़ यात्रा पर रोक, मंदिरों में नहीं होगी रुद्र अभिषेक। जी हां, बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड ने राज्य के मंदिरों में कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दी है। कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर यह रोक लगाई गई है ताकि भीड़ न जमा हो सके। राज्य सरकार ने मंदिरों को खोलने की अनुमति अभी नहीं दी है। मंदिरों में रुद्र अभिषेक भी नहीं होगा। मंदिर को पुजारी या महंत केवल नियमित पूजा करेंगे। बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड के अध्यक्ष अखिलेश कुमार जैन ने कहा कि सावन में राज्य के अधिकांश शिव मंदिरों में कांवड़ यात्रा होती है। इस दौरान मंदिरों में काफी संख्या में लोग शिवलिंग पर जल अभिषेक करने जाते हैं। कई मंदिरों में सावन मेला का भी आयोजन होता है। आम लोगों के लिए सावन में शिव मंदिरों में दरवाजे बंद रहेंगे। राज्य के प्रमुख शिव मंदिरों में मुजफ्फरपुर स्थित गरीबनाथ धाम, दरभंगा जिले के कुशेश्वर स्थान, सोनपुर का हरिहर नाथ मंदिर, पटना जिले के बिहाटा स्थित वेंकटेश्वर नाथ मंदिर, वेंकटपुर स्थित वेंकटनाथ शिव मंदिर में इस वर्ष सावन में कांवड़ यात्रा नहीं होगी।
बड़ी खबर, सीएम नीतीश पर एफआईआर के समर्थन में मांझी बोले, पुलिस को आईएएस सुधीर कुमार की प्राथमिकी दर्ज करनी चाहिए। जी हां, बिहार के सियासी गलियारे से इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है। पूर्व मुख्यमंत्री और एनडीए के सहयोगी दल हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी ने राज्य के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी सुधीर कुमार का समर्थन किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आईएएस अधिकारी सुधीर कुमार के प्रकरण को लेकर मांझी ने कहा कि बिहार पुलिस को एफआईआर दर्ज करनी चाहिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्य के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी सुधीर कुमार के प्रकरण को लेकर मंगलवार को पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने चिंता जताई है। जीतन राम मांझी ने कहा कि आज एक आईएएस अधिकारी अगर थाने में जाकर एफआईआर दर्ज कराना चाहता है तो पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं करती है, तो यह वाकई चिंता की बात है। आगे उन्होंने कहा कि जांच में आगे चाहे कुछ भी हो, लेकिन पुलिस का पहला काम शिकायत दर्ज करने का है। मुकेश सहनी ने निषाद आरक्षण को लेकर फिर दिखाए तेवर, बोले केवल मंत्री बनने के लिए मुंबई से नहीं आया था। जी हां, विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष और बिहार सरकार के मंत्री मुकेश सहनी ने एक बार फिर से निषाद आरक्षण को लेकर कड़े तेवर दिखाए हैं। मुकेश सहनी ने कहा कि निषाद आरक्षण को अब तक मंजूरी नहीं दिया जाना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। सहनी ने कहा कि वह मुंबई से राजनीति में केवल मंत्री बनने के लिए नहीं आए थे। मुकेश सहनी के मुताबिक निषाद आरक्षण नहीं मिलना समाज के साथ धोखा है और वह इसके लिए संघर्ष करते रहेंगे। बड़ी खबर, बिहार में सभी डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति रद्द, सरकार ने जारी किया आदेश। जी हां, बिहार सरकार ने कोरोना काल में की गई डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति को रद्द कर दिया है। बिहार सरकार की ओर से सभी जिलों के डीएम और सिविल सर्जन को पत्र लिखकर इस बात की जानकारी दी गई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी पत्र संख्या सात सौ बासठ के मुताबिक कोरोना महामारी के दूसरे लहर के दौरान बिहार के विभिन्न जिलों में की गई डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति रद्द कर दी गई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग द्वारा इस आशय का आदेश सभी जिलों को भेज दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आदेश में कहा गया कि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए जिला स्तर पर चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों की आवश्यकता अनुसार विभिन्न पदों पर और विभिन्न अस्पतालों में प्रतिनियुक्त करने का आदेश दिया गया था, उसे अब रद्द कर दिया जाता है। बिहार के इन चीनी मिलों को नीलाम करेगी सरकार, गन्ना मंत्री प्रमोद कुमार ने कर दी घोषणा। जी हां, बिहार के कई चीनी मिलों को नीलाम करेगी सरकार, इसको लेकर सरकार ने तैयारी शुरू कर दी है। गन्ना विभाग की ओर से जिलों के डीएम को पत्र लिखा गया है, जिसमें चीनी मिलों को नीलाम करने की बात कही गई है। इस बात की जानकारी विभाग के मंत्री प्रमोद कुमार ने दी है। उन्होंने कहा कि बिहार के गोपालगंज स्थित सासा मूसा चीनी मिल और सीतामढ़ी के रीगा चीनी मिल ने अभी तक बकाया राशि का भुगतान नहीं किया है। गन्ना किसानों को अभी तक इन मिलों की ओर से राशि भुगतान नहीं किया गया है, जबकि सरकार ने जल्द से जल्द भुगतान करने का आदेश दिया था।
28 जुलाई तक बकाया राशि का भुगतान करने का सरकार ने समय दिया था। इसके बाद अब इसे नीलाम किया जाएगा और किसानों को उसके बकाया राशि का भुगतान किया जाएगा। बिहार में पंचायत चुनाव के लिए गाइडलाइन जारी, घर के सामने नहीं लगा सकेंगे नारा, किसी के खिलाफ टिप्पणी पड़ेगी भारी। जी हां, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को प्रशासनिक तैयारियां युद्ध स्तर पर चल रही है। निर्वाचन आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन में चुनावी मैदान में किस्मत आजमाने वाले उम्मीदवारों को लेकर दिशा निर्देश जारी किया है। इसके अनुसार पंचायत चुनाव में प्रचार प्रसार के लिए सार्वजनिक स्थलों का उपयोग नहीं होगा। साथ ही कोई भी अभ्यर्थी किसी उम्मीदवार के खिलाफ व्यक्तिगत टीका टिप्पणी नहीं करेंगे और न ही जातिगत अथवा धार्मिक भावनाओं को ठेस करने वाले व्यक्तित्व देंगे। ऐसा करने वाले अभ्यर्थी एवं उनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा किसी के घर के सामने नारा लगाने पर प्रतिबंध रहेगा। साथ ही दूसरे उम्मीदवार का पोस्टर हटाने पर भी कार्रवाई की जाएगी। और अंत की बड़ी खबर, पटना में चार हजार रुपये में तो दूसरे जिलों में इससे कम ही में मिलेगा बालू, बिहार सरकार ने तय किया रेट।
जी हाँ।
बिहार में बालू की मनमानी कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने पटना में बालू के दाम अधिकतम कीमत चार हजार रुपये प्रति सौ सीएफटी और अन्य जिलों में उनचालीस सौ रुपये सौ सीएफटी निर्धारित कर दिए हैं। भंडार स्थल अथवा घाट से बालू परिवहन का प्रति किलोमीटर शुल्क क्या होगा, इसका निर्धारण भी जिलाधिकारी और परिवहन विभाग मिलकर तय करेंगे।
आज।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार पहले से दसवीं तक के स्कूल कब तक खोलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।